सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप RRC WR railway requirement cell western railway इसमें अप्रेंटिसशिप के लिए ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप कि आप अपना ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको ये उसकी RRC की साइट खोल लेना है। दोस्तों, ऑनलाइन फॉर्म भरने की लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से अपना फॉर्म भर सकते हैं। फिर आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्लिक here to registered, तो इस पर क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है अपना सबसे पहले। तो सबसे पहले आपको please select the state you belong to, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस स्टेट से हो, वो इनमें से आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों फिर आपको यहाँ से आधार कार्ड नंबर है तो इस पर क्लिक कर देना है, अगर नहीं है तो इस पर क्लिक करके आधार एनरोलमेंट नंबर डाल सकते हो आप। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको कैंडिडेट फुल नेम डाल देना है। यहाँ पर आपका इस बॉक्स में फर्स्ट नेम आ जाएगा, यहाँ पर मिडिल नेम है तो मिडिल नेम, यहाँ पर लास्ट नेम, सरनेम, इसके बाद में फादर्स नेम डाल देना है। यहाँ पर फर्स्ट नेम फादर्स का, यहाँ पर मिडिल नेम, यहाँ पर लास्ट नेम। इसी प्रकार से फिर आपको जेंडर पर क्लिक करके यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर कम्युनिटी पर क्लिक करके कम्युनिटी सेलेक्ट कर लेना है, आप किस कैटेगरी से आते हो। उसके बाद में आपको यहाँ पर enter of date of birth डाल देना है आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद में यहाँ पर आपको are you physical handicap हो तो यस कर देना है, उसकी डिटेल डाल देना है, नहीं तो नो पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपको are you ex serviceman हो तो यस करना है, नहीं तो इसको खाली छोड़ देना है नो पर क्लिक करके। उसके बाद में यहाँ पर select ITI qualification and trade you wish to apply, तो यहाँ पर दोस्तों जो है आपको अपनी जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो वो यहाँ से आपको ITI पास ट्रेड अपनी सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस ट्रेड के लिए आप कर रहे हो अप्लाई। उसके बाद में यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर डेसिग्नेट ट्रेड, तो यहाँ पर क्लिक करके आपको अपनी दोबारा से ये ट्रेड सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद में आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। ये देखिएगा दोस्तों, फिर आपको इस तरीके से यहाँ पर डिटेल अपनी चेक कर लेना है। अगर आपने गलत डिटेल डाली है तो अभी आप यहाँ एडिट पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। फिर उसके बाद में इस डब्बे पर क्लिक करके रजिस्टर्ड पर क्लिक कर देना है आपको।
फिर यहाँ पर ये देखिएगा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल, तो यहाँ पर जो है आपको क्लिक here to login, तो यहाँ पर thank you for registering, your registration ID and password is sent to your registered email ID and OTP is sent to your registered mobile number। तो आपका जो ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है, उस पर आईडी पासवर्ड भेज दिया है। तो यहाँ पर क्लिक here to login, इस पर क्लिक करके आपको लॉगिन कर लेना है। फिर यहाँ पर इस तरीके से पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर वेरीफाई मोबाइल नंबर, तो आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर भी एक OTP गया, वो यहाँ पर आपको डालना है और वेरीफाई मोबाइल नंबर इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों चेंज पासवर्ड, तो यहाँ पर आपको जो है अपना एंटर ओल्ड पासवर्ड जो आपके मेल पे आया था पुराना पासवर्ड वो यहाँ डाल देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना मनपसंद का नया पासवर्ड, यहाँ पर कंफर्म पासवर्ड दो बार सेम डालना है और अपडेट पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। तो लॉगिन में आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी जो मेल पर आ चुकी है वो यहाँ डाल देना है और अपना जो पासवर्ड बनाया है वो डालकर लॉगिन पर क्लिक कर देना है। फिर ये देखिएगा इस तरीके से पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपकी जो डिटेल है वो आपको देख लेना है यहाँ पर ये। उसके बाद में एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर खुल गया है। तो यहाँ पर डिवीज़न वर्कशॉप अप्लाइंग, तो यहाँ पर आपको कहाँ के लिए अप्लाई करना है वो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। इस लिस्ट में से सेलेक्ट करने के बाद में सेव एंड प्रोसीड इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने ये देखिएगा यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो आपकी जो एजुकेशन है वो डाल देना है। यहाँ से आपको प्लीज़ सेलेक्ट, यहाँ से आपको अपना बोर्ड का नाम डाल देना है। इनमें से आपका जो लिस्ट है इनमें नाम नहीं आ रहा है तो आपको अदर पे क्लिक कर देना है और यहाँ से अपना बोर्ड एग्जाम अथॉरिटी उसका नाम डाल देना है बोर्ड का। यहाँ पर नेम ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, यहाँ पर आपकी स्कूल का नाम डाल देना है। यहाँ पर पासिंग ईयर डाल देना है, कौन से ईयर में आप पास हो। यहाँ पर एसएससी और इक्विवेलेंट मार्कशीट नंबर, तो यहाँ पर आपकी जो 10th की मार्कशीट है वो यहाँ पर मार्कशीट नंबर डाल देना है आपको। उसके बाद में यहाँ पर आपका जो रिजल्ट आता है वो मार्क्स में आता है या सीजीपीए में। अगर मार्क्स में आता है तो यहाँ पर आपको आउट ऑफ कितने नंबर का आपका पेपर था टोटल, यहाँ पर ऑब्टेंड में कितने नंबर आपको मिले हैं वो डाल देना है। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर एड्रेस डिटेल, यहाँ पे आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस डाल देना है। यहाँ पर आपकी सिटी का नाम, यहाँ पर स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपका एरिया का पिन कोड। फिर उसके बाद में यहाँ पर आपको जो है आईटीआई पास ट्रेड, तो आईटीआई ईयर ऑफ पासिंग, तो यहाँ से आपको कौन से ईयर में आप आईटीआई पास थे तो वो आपको यहाँ पर डाल देना है आपको।
उसके बाद में आपको नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट नंबर यहाँ पर डाल देना है। यहाँ पर नेम ऑफ इंस्टीट्यूट आपके कॉलेज का नाम डाल देना है यहाँ पर। फिर यहाँ पर सर्टिफिकेट इशू अथॉरिटी आप NCVT या SCVT है वो यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद में मैक्सिमम मार्क्स आउट ऑफ यहाँ पर कितने नंबर आए ऑब्टेन्ड, यहाँ पर ये डालने के बाद में आपको सेव एंड प्रोसीड इस पर क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट टू बी अपलोडेड, तो यहाँ पर फिर आपको अगले स्टेप में अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट अपलोड फोटो यहाँ पर सेलेक्ट करके अपना फोटो अपलोड करना है। अपलोड फोटो पर क्लिक करके उसके बाद में यहाँ से अपना सिग्नेचर अपलोड कर देना है। यहाँ पर फिर आपको अपनी जो 10th class की मार्कशीट है वो चॉइस फाइल पर क्लिक करके अपलोड पर क्लिक करके यहाँ से अपलोड कर देना है। यहाँ पर आपको proof of date of birth के लिए 10th की मार्कशीट अपलोड करना है यहाँ पर चॉइस फाइल पर क्लिक करके। उसके बाद में यहाँ पर आपको scan copy of consolidated marksheet of all semester of the trade in which apply और provisional trade national trade certificate indicating marks, तो यहाँ पर जो है आपको अपनी ऑल सेमेस्टर की वो और नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट ये अपलोड करना है यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ से आपको national trade certificate issue by NCVT ये यहाँ से चॉइस फाइल पर क्लिक करके इसको अपलोड करना है। फिर उसके बाद में यहाँ से आपको scan copy of caste certificate, यहाँ से आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपना अपलोड कर देना है। उसके बाद में आपको सेव एंड प्रोसीड इस पर क्लिक कर देना है। तो ये देखिएगा दोस्तों आपके जो डॉक्यूमेंट है वो इस प्रकार से आपको अपलोड कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों जो आपकी फाइल का साइज है वो यहाँ पर जो PDF format में आपको अपलोड करना पड़ेगा। अगर ये आपको यहाँ से डिलीट करना है तो यहाँ से आप डिलीट पर क्लिक करके ये कर सकते हैं। तो आपको फिर उसके बाद में सेव एंड प्रोसीड इस पर क्लिक कर देना है। फिर ये देखिएगा दोस्तों आपके सामने जो आपकी सारी इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ से आपको एक बार फाइनली चेक कर लेना है कि आपने जो डिटेल डाली है वो एकदम सही डाली है ना। इसके बाद में आपको सबमिट करने के बाद में एडिट नहीं होगा कुछ भी। तो यहाँ पर आपके जो ओपन करके जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए हैं वो ओपन पर क्लिक करके आपको देख सकते हैं चाहो तो। उसके बाद में आपको ये देखिएगा यहाँ पर जो है ये सारे डब्बे पे है, आपको टिक कर देना है। तो दोस्तों आपको अपनी सारी डिटेल एक बार चेक कर लेना है फाइनली सबमिट करने से पहले। उसके बाद में आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है।
तो ये देखिएगा दोस्तों, your online application is now complete. तो यहाँ पर आपको आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो चुका है, इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है you have to make a payment of RS 100। तो यहाँ पर जनरल और OBC अगर है तो आपको 100 रुपये की पेमेंट करना पड़ेगा। अगर SC ST female PWD candidate है तो उनकी पेमेंट, उनके लिए फॉर्म फ्री है। तो यहाँ पर आपको अपने पेमेंट कर देना है। यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक करके आपको पेमेंट करना है। उसके बाद में आपको वेरीफाई पेमेंट इस पर क्लिक कर देना है। तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा पेमेंट करने के बाद में। तो यहाँ पर आपको इस तरीके से मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने यहाँ से ये देखिएगा इस तरीके से पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको नेट बैंकिंग SBI से करना हो तो SBI से कर सकते हैं, यहाँ पर अदर बैंक से भी कर सकते हैं, या फिर कार्ड पेमेंट भी कर सकते हैं यहाँ पर स्टेट बैंक के कार्ड से या अदर बैंक कार्ड। तो यहाँ पर जैसे आपको अदर बैंक के कार्ड से करना हो तो क्लिक here इस पर क्लिक करके आपको यहाँ से कंफर्म कर देना है। उसके बाद में आपको फिर कंफर्म कर देना है। यहाँ पर इस तरीके से आप अपनी पेमेंट कर देना है आपको। तो जो है आपको यहाँ पर अपना कार्ड नंबर, यहाँ पर एक्सपायरी डेट, यहाँ पर कार्ड होल्डर नेम, यहाँ पर CVV number, यहाँ पर ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में डालने के बाद में आपको पे पर क्लिक करके यहाँ से आप अपने फॉर्म की पेमेंट आसानी से कर पाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप RRC WR western railway का अप्रेंटिसशिप का फॉर्म आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों अगर फॉर्म भरने में किसी प्रकार की दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं आपकी मदद करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार की लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आप तक सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।